Hi, I'm Sushmita Banerjee. क्या आप एग्ज़ाम का stress, जॉब का stress, फैमिली का stress, relationship का stress या सोशल stress से जूझ रहे हो? क्या आप जानना चाहते हो इससे आपके brain में क्या इफेक्ट पड़ता है, इससे आपका अच्छा हो रहा है या नुकसान? तो आज मैं आपको इन सवालों का जवाब दूंगी। और दोस्तों, पिछली बार मैंने video बनाई थी कि आप फ्री टाइम में क्या कर सकते हो। अगर आपके पास फ्री टाइम है तो आप वो video ज़रूर देखना। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, फियर। दोस्तों, जब हम तनाव में होते हैं तो फिर हमारे अंदर एक डर बैठ जाता है। जैसे कि अगर आप जॉब के stress में हो तो आपको जॉब से या जॉब ना पाने से डर लगने लगेगा और उससे आप जॉब में अच्छे से कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे। Number two, memory loss. बहुत ज़्यादा stressed out होने से हमारे दिमाग से मेमोरी गायब होने लगता है, जो कि हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो अगर आप एग्ज़ाम में stress ले रहे हो तो आपने जो पढ़ा है सब भूल जाओगे, तो इसलिए बहुत ज़्यादा stress ना करें। Number three, no sleep. जी हाँ, stress से सिर्फ मेमोरी ही नहीं, नींद भी उड़ जाती है। बहुत लोग सोचते हैं, अरे मैं तो प्यार में हूँ, प्यार मुझे सोने नहीं देती। तो वो प्यार नहीं, stress आपको सोने नहीं दे रही है। तो stress से हम सो नहीं पाते हैं और ना सोने से हमारा stress और भी बढ़ जाता है। Number four, depression. Depression एक बहुत ही मेजर चीज़ है। तो ज़्यादा स्ट्रेस्ड रहने से आप डिप्रेशन का शिकार भी हो सकते हो और उससे आपकी हेल्थ भी बिगड़ सकती है। Number five, we stay focused. अरे ये कहाँ से आ गया? एक्चुअली ये stress का ही पॉइंट है। आप सोच रहे होंगे stress से तो सब बुरा होता है, तो ये अच्छा पॉइंट कहाँ से टपक पड़ा? असल में थोड़ा सा stress हमारे लिए अच्छा है। अगर आप किसी कंपटीशन में हो और तनाव में हो तो फिर उससे आप और भी फोकस्ड हो जाओगे और आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा। पर ध्यान रखना, कहीं वो stress ज़्यादा ना हो जाए, वरना उसका बुरा इफेक्ट ही पड़ेगा। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आज की video आपको हेल्पफुल लगी है। Stress के और भी कई सारे इफेक्ट्स होते हैं, पर आज मैंने बस brain के इफेक्ट्स के बारे में बताया। बाकी इफेक्ट्स हम किसी और video में डिस्कस करेंगे।
जैसे ज़्यादा खाने से होता है उल्टी, जैसे ज़्यादा खाने से होता है उल्टी, ज़्यादा stress से गायब होता है सेहत की फुर्ती। कम stress करो और उसे फ़ायदे के लिए यूज़ करो। अगर आज की video आपको हेल्पफुल लगी है तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। तब तक के लिए good bye and don't be stressed out too much.